Hey there, this is Nidhi and I welcome you all to online Kaksha. आज मैं आपके लिए टॉप 25 करंट अफेयर्स लेके आई हूँ जो मैं जनवरी मंथ के हैं और मैं आपको WEEKLY current affairs के 25 क्वेश्चन हर वीक में देती रहूँगी। तो अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। ये मेरा सोशल मीडिया हैंडल है, अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो इन सारे सोशल मीडिया हैंडल्स पे फॉलो कर सकते हैं। मूव करते हैं अपने पहले क्वेश्चन पे। पहला हमारा क्वेश्चन कहता है कि भारतीय रिजर्व बैंक ने मुद्रा नोटों की प्राप्ति भंडारण और भेजने के लिए किस शहर में एक स्वचालित बैंक प्रसंस्करण केंद्र स्थापित करने का निर्णय लिया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा जयपुर। जयपुर से आपको याद रखना है कि जयपुर को पिंक सिटी बोलते हैं और अभी फरवरी 2020 में इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल कर लिया गया है। जयपुर राजस्थान की कैपिटल है। राजस्थान से अब आपको याद रखना है कि यहाँ के सीएम जो हैं वो अशोक गहलोत जी हैं और जो गवर्नर हैं यहाँ के वो कलराज मिश्र जी हैं। यहाँ की लोकसभा सीट जो है 25 है और राज्यसभा सीट जो है वो 10 है। ठीक है, अब इम्पॉर्टेंट नेशनल पार्क्स आपको इससे याद रखना है कि यहाँ पे रणथंभौर नेशनल पार्क देखने को आपको मिलता है, यहाँ पर सरिस्का नेशनल पार्क आपको देखने को मिलता है, केवलादेव घना पक्षी विहार भी यहीं पर ही है। और कुछ आपको स्कीम्स इससे रिलेटेड याद रखनी है कि इंदिरा रसोई योजना, मोक्ष कलश योजना, नवजात शिशु सुरक्षा योजना, Aarogya Setu mobile app, e Bazaar Covid app, कुछ ये सारी चीज़ें आपको राजस्थान से रिलेटेड याद रखनी है। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में पाकिस्तान और किस देश के बीच शाहीन हवाई युद्ध अभ्यास का आयोग आयोजन पाकिस्तान के सिंध के भोलारी में किया गया? यानी recently Shaheen air warfare exercise between Pakistan and which country was organised in Bholari Sindh Pakistan में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा चाइना। जाई जिनपिंग अंकल बैठे हुए हैं यहाँ पे, तो इसका सही आंसर हो जाएगा चाइना। ठीक है, चाइना से आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें याद रखनी है कि इसको पीपल्स रिपब्लिक ऑफ इंडिया भी बोलते हैं, इसकी कैपिटल बीजिंग है, यहाँ के प्रेसिडेंट जाई जिनपिंग अंकल हैं। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट international organizations के हेडक्वार्टर भी है, जो कि Asian infra infrastructure investment bank, इसका हेडक्वार्टर बीजिंग में है। बीजिंग आपका चाइना का कैपिटल है। यहाँ पे ब्रिक्स का हेडक्वार्टर शंघाई में है। ब्रिक्स से पाँच मेंबर कंट्रीज़ इंक्लूडेड होती हैं, जो कि ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। पहले ये चार कंट्रीज़, चार मेंबर कंट्रीज़ रहती थी और पांचवी अभी 2010 में साउथ अफ्रीका को शामिल किया गया है। यहाँ पे न्यू डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर भी शंघाई में देखने को मिलता है। इसके चेयरमैन के वी कामत जी हैं। इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। एंड तक बने रहिएगा, मैं आपसे लास्ट में क्वेश्चन भी पूछूँगी, उसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। तो हमारा अगला क्वेश्चन कहता है कि विश्व आर्थिक मंच 2021 निम्न में से कहाँ आयोजित किया जाएगा, यानी world economic forum 2021 will be organised from which of the following places. तो इसका सही आंसर हो जाएगा Singapore. Right answer will be D. 2000 विश्व आर्थिक मंच 2021 सिंगापुर में ऑर्गेनाइज किया जाएगा। अब बात आती है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की, तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का जो हेडक्वार्टर है वो कॉलोनी जेवा जेनेवा कैंटॉन स्विट्ज़रलैंड में है। ये एक इंटरनेशनल एनजीओ है जो उन्नीस सौ चौबीस जनवरी 1971 में फाउंड की गई थी। ठीक है, इसके फाउंडर जो हैं वो क्लॉस श्वाब हैं और इसका जो मोटो मोटो है वो committed to improving the state of the world. ठीक, मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। वॉलमार्ट ने किस देश से वर्ष 2027 तक 10 अरब डॉलर का निर्यात करने की घोषणा की है? यानी Walmart has announced to export 10 billion dollars by 2027 from which country? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा अपना प्यारा भारत देश। ठीक है, अब वॉलमार्ट से आपको कुछ चीज़ें याद रखनी है कि वॉलमार्ट जो है एक मल्टीनेशनल रिटेल कॉरपोरेशन है। इसका हेडक्वार्टर जो है वो वेंटन विले अरकंसास यूएस में है और ये फाउंड किया गया था सैम वॉल्टन के द्वारा उन्नीस सौ बासठ में। इंडिया से आपको कुछ चीज़ें याद रखनी है। इंडिया में जो जो क्वेश्चंस आपको पता है मैं वो आपको नहीं बताऊंगी, जो जहाँ से क्वेश्चंस आते हैं मैं आपको वो बताना चाहूँगी। इसके चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र हमारे प्यारे भारत देश के chief economic adviser Krishnamurthy Subramanian ji हैं। यहाँ के जो कैग हैं वो गिरीश चंद्र मुर्मू जी हैं, जो चौदहवें नंबर के कैग हैं। कैग का मतलब comptroller auditor general of India. CAG appoint किए जाते हैं प्रेसिडेंट के द्वारा। कैग का काम होता है जो हमारे पब्लिक पर्स, जो हमारी आर्थिक चीज़ें खर्च होती हैं उसका जायज़ा लेना और रिपोर्ट पीएसी को सबमिट करना। ठीक है, और इसका जो टेन्योर होता है वो सिक्स इयर्स और sixty five years of age, इनमें से जो भी पहले आ जाए। ठीक है, मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस यानी इंटरनेशनल माउंटेन्स डे इनमें निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 11 दिसंबर। 11 दिसंबर को इंटरनेशनल माउंटेन्स डे मनाया जाता है। अब बात आती है दिसंबर की, तो दिसंबर में कुछ इंपॉर्टेंट डेज हैं आपको याद रखना है। फर्स्ट दिसंबर को मनाया जाता है विश्व एड्स दिवस। सेकेंड दिसंबर को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय दास प्रथा उन्मूलन दिवस। तीन दिसंबर को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस। पाँच दिसंबर को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय मृदा दिवस। चार दिसंबर को मनाया जाता है भारतीय नौसेना दिवस। सात दिसंबर को मनाया जाता है भारतीय सशस्त्र सेना झंडा दिवस। दस दिसंबर को मनाया जाता है विश्व मानवाधिकार दिवस। ग्यारह दिसंबर को मनाया जाता है यूनिसेफ दिवस। दिसंबर मंथ के कुछ इंपॉर्टेंट डेज हैं जो आपको याद रखने हैं। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा अगला क्वेश्चन कहता है कि हाल ही में भारतीय टीम के किस क्रिकेट कीपर बल्लेबाज ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास की घोषणा कर दी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पार्थिव पटेल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 104। ठीक है, भारतीय क्रिकेट टीम जो है वो 104वें नंबर पर फीफा वर्ल्ड रैंकिंग में पहुंच गई है। अब बात आती है फीफा की, तो फीफा से हम कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जान लेते हैं। फीफा का जो फुल फॉर्म है वो federation international de football association है। फीफा का जो लोगो है, मोटो जो है वो for the game for the world है। फाउंड किया गया था ये 21 मई 1904 को और इसका जो हेडक्वार्टर है वो पेरिस फ्रांस में है। बाईसवां फीफा का जो वर्ल्ड कप का संस्करण होगा वो कतर में होगा 21 नवंबर से 18 नवंबर 2022 को। ये पहली बार होगा जब किसी मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्री में पहली बार फीफा वर्ल्ड कप होगा। ठीक है, मूव करते हैं। फिर ट्वेंटी थर्ड जो हमारा संस्करण होगा वो तीन कंट्रीज़ में होगा, तीन जगहों पे होगा, यूएस में होगा, मैक्सिको और कनाडा में, जो कि 2026 को होगा। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में। हाल ही में कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर 2020 के लिए चुना है? यानी recently Cambridge dictionary selected which word for the word of the year 2020। तो इसका सही आंसर हो जाएगा क्वारंटाइन। क्वारंटाइन को वर्ड ऑफ द ईयर 2020 के लिए चुना गया था।
मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में किस राज्य ने देश में सर्वश्रेष्ठ लिंग अनुपात का रिकॉर्ड दर्ज किया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश ने अभी सर्वश्रेष्ठ लिंग अनुपात का रिकॉर्ड दर्ज किया है। अरुणाचल प्रदेश से आपको याद रखना है कि यहाँ के सीएम जो हैं वो पेमा खांडू जी हैं। यहाँ के जो गवर्नर हैं वो ब्रिगेडियर बी डी मिश्रा जी हैं। और यहाँ पे मी बडी ऐप जो कि कोरोना वायरस फाइट के लिए बनाया गया था। यहाँ पे पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल मनाया जाता है। यहाँ पे डेपोरिजो ब्रिज का अभी हाल ही में उद्घाटन हुआ है। यहाँ पे पक्के टाइगर रिजर्व भी पाया जाता है। यहाँ पे नामदफा नेशनल पार्क भी पाया जाता है। इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि हाल ही में चुनाव आयोग ने किस अभिनेता को पंजाब का टेस्ट आइकन नियुक्त किया है? तो हमारा सही आंसर हो जाएगा सोनू सूद। सोनू सूद जी को यहाँ पे टेस्ट आइकन ऑफ पंजाब नियुक्त किया गया है। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में अपने देश भारत ने किस देश से 21 मिग 29 और 12 सुखोई 30 एमकेआई लड़ाकू विमान खरीदने का फैसला किया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा Russia. Russia will be the right answer. अब रशिया से आपको इतनी जानकारी लेनी है कि रशिया का जो कैपिटल है वो मॉस्को है। यहाँ पे इंडिया और रशिया के बीच इंदिरा एक्सरसाइज चलता है हाल ही में। और यहाँ पे लेक बैकाल है। यहाँ पे माउंट एल्ब्रस भी सिचुएटेड है जो कि हाईएस्ट पीक ऑफ यूरोप है। ठीक है, मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में किस राज्य सरकार ने शैक्षणिक सत्र 2020-21 के लिए ट्यूशन फीस कम कर दी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा Odisha. Odisha will be the right answer. Odisha से आपको याद रखना है कि ओडिशा की जो कैपिटल है वो भुवनेश्वर है। ओडिशा के जो सीएम हैं वो नवीन पटनायक जी हैं। यहाँ पे सुमंगल पोर्टल शुरू हुआ है। यहाँ पे रसगुल्ले को जीआई टैग मिला है। यहाँ पे गरिमा नामक नई योजना की शुरुआत हुई है। यहाँ पे सतकोशिया टाइगर रिजर्व है, सिमलीपाल नेशनल पार्क है, गहीरमठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और मिशन ज़ीरो एफ भी यहाँ पे ही स्टार्ट हुआ है। इसका मतलब है कि यहाँ पे मिशन ज़ीरो एफ इसलिए स्टार्ट हुआ है कि यहाँ पे किसी बच्चे को फेल नहीं किया जाएगा। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में किस राज्य सरकार ने शिवराजपुर बीच को विकसित करने की घोषणा की है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा गुजरात। गुजरात सरकार ने जो शिवराजपुर बीच है उसको विकसित करने की घोषणा की है। बात आती है गुजरात की, तो गुजरात से आपको याद रखना है कि गुजरात के जो सीएम हैं वो विजय रूपाणी जी हैं। यहाँ के जो गवर्नर हैं वो आचार्य देवव्रत जी हैं। यहाँ के इम्पॉर्टेंट नेशनल पार्क जो हैं वो गिर नेशनल पार्क है, Gir national park, marine national park, Rann of Kutch national park, Rann of Kutch को वाइट डेजर्ट भी बोलते हैं, वंशदा नेशनल पार्क यहाँ पे ही देखने को मिलता है। यहाँ पे सुजलाम सुफलाम जल संचय अभियान हाल ही में शुरू हुआ था। यहाँ पे उम्बारे आंगनबाड़ी नामक पहल की शुरुआत हुई थी। मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना की भी शुरुआत यहीं से हुई थी। गिरनार रोपवे का उद्घाटन अभी हाल ही में यहाँ पे किया गया। किसान सूर्योदय योजना भी यहीं स्टार्ट की गई। तो गुजरात स्टेट से इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन को मैं बताने से पहले आपको ये बताना चाहूँगी कि बने रहिएगा एंड तक, जिससे कि मैं लास्ट में आपसे कुछ क्वेश्चंस भी पूछूंगी और उसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। हाल ही में हावड़ा कालका मेल का नाम किस नाम पर रखा गया? हावड़ा कालका मेल का नाम किस नाम पर रखा गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी के नाम पे ये रखा गया, क्योंकि अभी ट्वेंटी थर्ड जनवरी को एक सौ पच्चीसवीं बर्थ एनिवर्सरी थी सुभाष चंद्र बोस जी की, और इसी दिन को पराक्रम दिवस के लिए भी, पराक्रम दिवस भी इसी दिन मनाया जाता है। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? बारह जनवरी को, पंद्रह जनवरी को, तेईस जनवरी को या चौबीस जनवरी को? तो राइट आंसर will be चौबीस जनवरी। चौबीस जनवरी को हमारा राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया गया। अब ये इंपॉर्टेंट डेज वाला क्वेश्चन है, तो बारह जनवरी को नेशनल यूथ डे मनाया जाता है, नेशनल यूथ डे मनाया जाता है। पंद्रह जनवरी को नेशनल इंडियन आर्मी डे मनाया जाता है। चौबीस जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में Manohar Parrikar of the record नामक पुस्तक किसने लिखी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा वामन सुभा प्रभु ने Manohar Parrikar of the record नाम की पुस्तक लिखी है। अब मनोहर पारिकर की बात आती है तो ये फॉर्मर चीफ मिनिस्टर गोवा के थे। अब गोवा की बात आती है तो यहाँ पे गोवा में सलीम अली बर्ड सेंचुरी पाई जाती है, भगवान महावीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पाई जाती है, दबोलिन एयरपोर्ट भी यहीं पे है, मांडोवी रिवर यहीं पे है। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बिडेन ने किस भारतीय अमेरिकी को दक्षिण एशिया का वरिष्ठ निदेशक नामित किया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सुमोना गुहा को। Sumona Guha will be the right answer.
बात आती है अमेरिका की, तो अमेरिका से आपको याद रखना है कि यूएस और कनाडा के बीच की जो लाइन है उसको डिवाइड करने वाली लाइन को फोर्टी नाइन्थ पैरेलल लाइन बोलते हैं। इंडिया और पाकिस्तान की डिवाइड करने वाली लाइन को बोलते हैं Radcliffe line. India China के बीच की लाइन को मैकमोहन लाइन बोलते हैं। इंडिया और अफगान अफ़गानिस्तान के बीच की लाइन को डुरंड लाइन बोलते हैं। इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। माधव सोलंकी जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? Madhav Solanki who died recently was the former chief minister of which state? तो इसका सही आंसर हो जाएगा गुजरात। गुजरात के ये पूर्व मुख्यमंत्री थे। अब गुजरात की बात आती है तो मैं गुजरात से बार बार बोलती हूँ कि गुजरात के जो सीएम हैं वो विजय रूपानी जी हैं, आचार्य गवर्नर जो हैं वो आचार्य देवव्रत जी हैं और यहाँ की लोकसभा सीट्स जो है वो 26 है और राज्यसभा सीट्स जो है वो 11 है, ठीक है। और यहाँ पे Gir national park, marine national park, Vansda national park, Rann of Kutch national park पाए जाते हैं। ब्लैक बक नेशनल पार्क, ये सब यहीं देखने को मिलते हैं। माधव सोलंकी जी थ्री टाइम्स यहाँ के मुख्यमंत्री रह चुके हैं, इसलिए ये ज़्यादा चर्चे में हैं। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। भारत को अस्थायी सदस्य के कार्यकाल के दौरान संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की किस समिति की अध्यक्षता करने के लिए कहा गया है? India has been asked to chair which committee of the United Nation Security Council during its tenure as a temporary member? तो तालिबान सैंक्शन कमेटी के या काउंटर टेररिज्म कमेटी के या लीबिया सैंक्शन कमेटी के या सभी के? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सभी के। अब बात आती है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की, तो ये एक इंटरनेशनल पीस और सिक्योरिटी को मेंटेन करने वाली बॉडी है। इसकी पेरेंट जो बॉडी है वो यूएन है। यहाँ पे टोटल पंद्रह मेंबर्स हैं, जो कि पाँच परमानेंट मेंबर होते हैं और दस टेम्परेरी मेंबर होते हैं। इसका हेडक्वार्टर जो है वो न्यूयॉर्क में, यूएस में है और ये फाउंड किया गया था 24 अक्टूबर 1945 को। इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Who is the author of book Right Under Your Nose? Right Under Your Nose की पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा जी गिरिधरन। जी गिरिधरन जी इसके ऑथर हैं, Right Under Your Nose. Move करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में डीआरडीओ ने किस राज्य के तट पर स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन का सफल उड़ान उड़ान परीक्षण किया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा उड़ीसा। उड़ीसा पे उड़ीसा में स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन का सही सक्सेसफुली इसका परीक्षण किया गया है। अब बात आती है उड़ीसा की, तो उड़ीसा से आपको मैंने बताया कि मिशन ज़ीरो एफ की शुरुआत यहीं से हुई है। यहाँ पे सतकोशिया टाइगर रिजर्व देखने को मिलता है, सिमलीपाल नेशनल पार्क यहीं पे देखने को मिलता है, गहिरमठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यहीं पे देखने को मिलता है और यहाँ पे चिल्का लेक भी है। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। What is the theme of Pravasi Bharatiya Divas 2021? Pravasi Bharatiya Divas 2021 का विषय क्या है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? कंट्रीब्यूटिंग टू आत्मनिर्भर भारत। ये सोलहवें प्रवासी भारतीय दिवस मनाया गया जो कि नाइन्थ जनवरी को हर साल मनाया जाता है और इस बार वेबिनार के थ्रू, कॉन्फ्रेंस वेबिनार के थ्रू मनाया गया है। भारतीय प्रवासी भार, प्रवासी भारतीय दिवस। प्रवासी भारतीय दिवस मनाया इसलिए जाता है क्योंकि इस दिन गांधी जी साउथ अफ्रीका से इंडिया लौटे थे, तो उसी के उपलक्ष्य में हर साल नाइन्थ जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Toycathon 2021 is an ministry of how many ministries of India? Toycathon 2021 Bharat के कितने मंत्रालयों की पहल है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सिक्स। ये छः मंत्रालयों की पहल है। इसमें कौन-कौन से मंत्रालय हैं? मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है, ministry of women and child development है, मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल है, ministry of commerce and industry है, मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई है, ministry of I and B है। ठीक है, तो इसमें ये भी पूछ सकता है कि मिनिस्ट्री प्लस और कौन सी बॉडी है, तो इसमें छः मिनिस्ट्री और एक ए आई सी टी ई भी है, जॉइंटली टॉयकथॉन 2021 लॉन्च की है। ठीक है, इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में भारतीय राष्ट्रीय पर्यटन दिवस कब मनाया गया? When has Indian National Tourism Day been celebrated recently? तो इंडियन टूरिज्म डे जो है वो 25 जनवरी को मनाया गया। इसी दिन आपको नेशनल वोटर्स डे भी देखने को मिलता है। और जो हमारा ये नेशनल टूरिज्म डे मनाया जाता है, इसका जो थीम है वो देखो अपना देश थीम है और ये 25 जनवरी को मनाया गया। 15 जनवरी को आपको पता है कि ना इंडियन आर्मी डे मनाया जाता है, इंडियन आर्मी डे मनाया जाता है। 12 जनवरी को नेशनल यूथ डे मनाया जाता है। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि लास्ट क्वेश्चन है आज का। हाल ही में किसे उत्तराखंड में एक दिन का सीएम बनाया गया? उत्तराखंड में हाल ही में एक दिन का सीएम किसे बनाया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सृष्टि गोस्वामी, जो एक बात आई है उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड के सीएम जो हैं वो त्रिवेंद्र सिंह रावत जी हैं और गवर्नर जो हैं वो बेबी रानी मौर्य हैं। यहाँ पे उत्तराखंड में ओल्डेस्ट नेशनल पार्क, जो कि सबसे ओल्डेस्ट नेशनल पार्क है, वो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, इसको हैली नेशनल पार्क के नाम से भी जाना जाता था, ये यहीं पे लोकेटेड है। यहाँ पे वैली ऑफ फ्लावर्स भी देखने को मिलता है। वैली ऑफ फ्लावर्स से वैली से रिलेटेड वो है तो साइलेंट वैली जो है वो केरला में आपको देखने को मिलता है। इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। फिर आ जाते हैं आपके आज के क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन आज का आपका ये है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम 2021 कहाँ पे, किस जगह पे आयोजित किया जाएगा, शांगपा ट्राइब किस स्टेट से बिलोंग करते हैं और टॉयकाथॉन 2021 में कितने मंत्रालय ने हिस्सा लिए हैं। ठीक है, इन तीनों का, इन तीनों क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो please like, share and subscribe ज़रूर करिएगा, जिससे कि मेरी नेक्स्ट वीडियो की अपडेशन आपको मिल जाए। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए। I love you all.